ओम शांति। मीठे बच्चे, तुम बहुत समय के बाद मिले हो, फिर से बाबा से मिले हो, इसलिए तुम बहुत बहुत सिकीलधे हो। प्रश्न, अपनी स्थिति को एकरस बनाने का साधन क्या है? उत्तर, सदा याद रखो, जो सेकंड पास हुआ ड्रामा कल्प कल्प पहले भी ऐसे ही हुआ था। सभी को निंदा, स्तुति, मान मान अपमान सब सामने आना है, इसलिए अपनी स्थिति को एकरस बनाने के लिए पास्ट का चिंतन मत करो। धारणा के लिए मुख्य सार। पहला, कोई भी ऐसा कर्म नहीं करना है जिससे किसी को भी दुख हो। कड़वे बोल नहीं बोलने हैं। बहुत बहुत श्रीखंड होकर रहना है। दूसरा, किसी भी देहधारी की स्तुति नहीं रखनी है। बुद्धि में रह हमको शिव बाबा पढ़ाते हैं, उस एक की ही महिमा करनी है। रूहानी खिदमतगार बनाना है। वरदान, सभी के गुण देखते हो हो अपने स्वयं में बाप के गुण को धारण करने वाले गुण मूर्त भव। संगम युग पर जो जो बच्चे गुणों के में माला धारण करते हैं वही विजय माला में आते हैं। इसी होली होली हंस बना बन सभी के गुण को देखते हो देखते और एक बाप के गुणों को स्वयं में धारण करो। ये गुणमाला सभी के गले में पड़ी हुई है। जो जितने बाप के गुण स्वयं में धारण करते हैं उनके गले की माला उतनी बड़ी पड़ती है। गुणमाला को श्रवण करने में करने से स्वयं की गुण गुणमूर्त बन जाते हैं। इसी इसकी यादगार यादगार में देवताओं और शी शक्तियों के गले में माला देखते हैं। स्लोगन, साक्षीपन की स्थिति ही यथार्थ निर्णय का तख्त है।
आज बाबा ने हम बच्चों को कहा कहा हो, हुआ मीठे, मीठा रहना है, गुण धारण करने हैं। जब हम साक्षीपन की स्थिति में रहते हैं, तब हमारी निर्णय शक्ति बढ़ती है। ओम शांति।